ब्रह्मदेवमात्मबुद्धिप्रकाशं मुमुक्षुर्वै शरणमहं प्रपद्ये।
प्रकाशं
ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। शङ्करं शङ्कराचार्यं केशवं बादरायण सूत्रभाष्यकृतौ वंदे भगवन्तौ।
सूत्रभाष्य कृतौ पुनः पुनः
ईश्वरो गुरुरात्मेति मूर्तिभेद।
विभागिने
व्योमवद्व्याप्तदेहाय दक्षिणामूर्तये नमः।
दक्षिण
ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। नमः शिवाय। कहाँ तक हो गया वैयासिकन्यायमाला में? ये ये चल रहा है ना?
जी।
तत्व समन्वयत।
द्वितीय वर्णिकम चल रहा है।
हाँ प्रथम वर्णक हो गया।
जी जी
हम्म। द्वितीय वर्णक चलेगा। तत्व समन्वयात में दो प्रकार से विचार किया गया इस सूत्र का।
जी
ठीक है? हम्म। पहला तो हो गया कि ये <clears throat> ज्ञान कांड ये कर्म के प्रकरण में नहीं है।
जी
ठीक है? और इस उपनिषद का तात्पर्य कर्म में नहीं है, अद्वैत ब्रह्म में है।
जी जी
ये छह प्रकार के प्रमाण भी है, तात्पर्य ग्राहक लिंग है, लिंग, उपक्रम, उपसंहार आदि।
जी जी
इसलिए ये उपनिषद जो है, ब्रह्म के बोधक है। क्या समय है?
ब्रह्म का बोधक है।
हाँ। और प्रयोजन भी है ब्रह्म ज्ञान से मोक्ष की प्राप्ति होगी, अनर्थ की निवृत्ति होगी।
जी जी
जब ब्रह्म ज्ञान का प्रयोजन है, फिर कर्म का अनुष्ठान में क्या प्रयोजन है?
जी
हुँ? कर्म का अनुष्ठान में इसका विनियोग नहीं हो सकता, किसका? उपनिषद का।
जी
<clears throat> ये वर्ण प्रथम वर्ण का हुआ। द्वितीय वर्ण का है, वो ये भारती तीर्थ महाराज ने ये तो दिखा भी दिया है दृष्टांत के द्वारा। नायम सर्प ऐसा ज्ञान हो जाता है तो अनर्थ की निवृत्ति संभव है।
जी
ज्ञान से अनर्थ की निवृत्ति संभव है।
संभव है।
<clears throat> ठीक है?
जी
हम्म। यही तो पराविद्या है। अपराविद्या से तो ज्ञान मात्र से फल नहीं मिलता है, लेकिन पराविद्या में
जी ज्ञान मात्र फल
ज्ञान मात्र से फल हो जाता है। ठीक है? द्वितीय वर्णक देखो, द्वितीय वर्णकम आह, बोलो।
द्वितीयवर्णकम् आह।
प्रतिपत्तिं विदित्सन्ति।
प्रतिपत्तिर्विधिन् विधित् विधित्सत्ति विधित्सन्ति।
विदित्सन्ति। ब्राह्मण्यवसिता उत।
ब्रह्मण्यवसिता उत।
शास्त्रत्वाते विधातारो।
शास्त्रत्वात्ते विधातारो।
मननादेश कीर्तनात्।
मननादिश्च कीर्तनात्।
नाकर्तृतन्त्रेऽस्ति विधिः।
न कर्ते न कर्ते न कर्तृतन्त्रस्ति विधिः।
तन्त्रेऽस्ति। शास्त्रत्वं संसनादपि।
शास्त्रत्वं संसनादपि।
मननादिः पुरा बोधाद्।
मननादिः पुरा वो बोधात्।
ब्राह्मण्यवसितास्ततः। ये द्वितीय वर्णक है।
ब्राह्मण्यावसितास्ततः। जी।
तत्व समन्वयात का द्वितीय वर्णक है। तो यहाँ पर संदेह ये हो रहा है, प्रतिपत्तिम विदित उत ब्राह्मणी अवसिता। ये जो वेदांत वाक्य है, आत्मा बा अरे द्रष्टव्य, श्रोतव्य, मंतव्य, निध्यासितव्य, है ना? तो ये जो वाक्य है, ये विधान करते हैं प्रतिपत्ति मतलब उपासना का। उपासना का विधान करते हैं कि ब्रह्मणि अवसिता, कि ब्रह्म का बोध करने में तात्पर्य रखते हैं। भाषा में ये संशय हो गया।
जी।
बोले इसका आत्मा बारे द्रष्टव्य, उपासना में तात्पर्य है कि ब्रह्म का ज्ञान में तात्पर्य है। ठीक है? <clears throat> तो पूर्व पक्षी कहेगा, ते विधातार, ये विधान करने वाले है। ये आत्मा वाले द्रष्टव्य जो वाक्य है ना, ये क्या है? विधान करने वाले, विधातार, विधात्री का प्रथम वचन विधातार, नहीं।
जी। जी।
शास्त्रत्वात् पूर्व पक्षी कहेगा कि वेदांत तो शासन करता है ना, क्या करता है?
शासन।
शासन करता है, शासनादिति शास्त्रम, है ना?
हम्म।
हम्म। <clears throat> तो किसका शासन करेगा? हम्म उपासना का। उपासना का विधान करेगा ये। <clears throat> इसलिए आत्मा बारे द्रष्टव्य जो है वेदांत वाक्य, ये किसका विधान कर रहे हैं? उपासना का। क्या है?
उपासना
उपासना का विधान कर रहे हैं। क्यों भाई? मननादेश कीर्तना। ये देखो पहले कह दिया श्रवण करो, है ना? श्रोतव्य, आत्मा का श्रवण करो कि आत्मा का स्वरूप क्या है जानो। इस प्रकार श्रवण करने के बाद फिर मंतव्य कहा, फिर निध्यासितव्य कहा, है कि नहीं? इसलिए मननादि का कथन होने से इसलिए परमात्मा को पहले जान करके क्या करोगे? अरे परमात्मा के जान लिया तो फिर आगे क्यों क्यों कहा मनन करो, निध्यासन करो? जान लिया तो मोक्ष हो जाना चाहिए।
हैं? लेकिन जानने मात्र से मोक्ष नहीं होगा ना, उपासना करनी पड़ेगी। ये मनन निध्यासन के द्वारा उपासना का विधान किया गया है। ऐसा ऐसा किसका कहना है?
पूर्व पक्षी।
पूर्व पक्षी का कहना है। समझ में आया ना?
जी।
इसलिए कहते हैं मननादेश्च कीर्तनात्। श्रोतव्य ऐसा कहने के बाद मनन और निध्यासन का कथन किया गया है। कहाँ पर? बृहदारण्यक मंत्र में।
जी।
<clears throat> समझ में आ गया? इसलिए उपनिषद का तात्पर्य किसमें हुआ?
उपासना।
उपासना में हुआ, ज्ञान में नहीं हुआ। ठीक है?
जी।
हाँ तो सिद्धांत पक्ष है, बाईस नंबर श्लोक चल रहा है। अकर्तृतंत्रे अस्ति न विधि, ऐसा लगाओ।
विधि।
अकर्तृतंत्रे विधि ही न अस्ति, ऐसा लगाना। उपासना कर्ता के अधीन है, उपासना करनी है कि नहीं करनी है, ये किसके अधीन है?
कर्ता।
कर्ता के अधीन। उपासना करो, चाहो तो करोगे, नहीं चाहो तो नहीं करेंगे, अन्य प्रकार से भी कर सकते हैं। हम्म? कर्तुम अकर्तुम अथवा अन्यथा कर्तुम, है कि नहीं? वहाँ पर विधि होती है। कर्तृतंत्रे विधि अस्ति, क्या है ना?
जी।
विधि कहाँ पर होगी?
कर्तृतंत्र।
हाँ, कर्तृतंत्रे विधि अस्ति, जो कर्ता के अधीन होगा, जिसको आप कर सकते हो नहीं कर सकते हो, मतलब जो कार्य कर्ता के अधीन है उसी कार्य में विधि होती है, शास्त्र उसका विधान करेगा। लेकिन जो कर्ता के अधीन नहीं है, अकर्तृतंत्र, न कर्तृतंत्र अकर्तृतंत्र, समझ में कि नहीं? वहाँ पर विधि होगी, ज्ञान में विधि होगी।
नहीं होगी। नहीं होगी।
हम्म? सामने घड़ा है, सामने घड़ा है, सामने घड़ा है, हाँ बोलेंगे घट को देखो तब जाकर घट दिखेगा, नहीं तो घट नहीं दिखेगा।
देखेगा।
इसका मतलब ज्ञान आपके अधीन नहीं है। हम चाहो तो घड़े का ज्ञान करेंगे, नहीं चाहो तो नहीं करेंगे, ऐसा होगा?
नहीं होगा।
हम चाहेंगे तो घट घट नहीं होगा, पट हो जाएगा, ऐसा होगा क्या? घट है तो घट का ज्ञान होगा, पट है तो पट का ज्ञान होगा, है कि नहीं? तो घट ज्ञान में आप अधीन हो, घट ज्ञान आपके अधीन है?
नहीं है।
नहीं है। वो किसके अधीन है? प्रमाण के अधीन है, वस्तु के अधीन है। समझ में आया कि नहीं? इसलिए कहा अकर्तृतंत्र। अकर्तृतंत्र कौन हो गया? ज्ञान। चित्त शुद्ध हो गया तो आपको स्वरूप का ज्ञान तो होगा ही होगा।
जी।
समझ में कि नहीं? इसलिए विधि ही अकर्तृतंत्रे अस्ति कि नास्ति?
विधि
नास्ति नास्ति। ठीक है, उपासना हो गया कर्ता के अधीन, और ज्ञान कर्ता के अधीन नहीं है।
कर्ता कर्ता
तो तो महाराज ज्ञान में यदि ये उपनिषद का प्रयोजन है, तात्पर्य है तो फिर ये उपनिषद को शास्त्र कैसे कहोगे?
जी।
कोई शासन तो किया नहीं, अरे कोई विधान ना करे। शासन करना मतलब विधान करना।
जी।
क्या? शासन करना मतलब क्या करना है? विधान करना है ना? क्यों? कोई विधान तो हुआ नहीं फिर उपनिषद से। हम्म?
जी।
तो फिर ये उपनिषद को शास्त्र कैसे कहोगे? देखो, संसनात् भी शास्त्रत्व है ना? संसनात् मतलब क्या है? हैं? हित का उपदेश करे और क्या है?
जी।
क्या? हित का उपदेश करने मात्र से शास्त्र हो जाएगा।
हम्म।
हित का उपदेश क्या है? स्वरूप का बोध, यही हित उपदेश और क्या है? अपने स्वरूप को जान लिया है कि नहीं? तो हित का उपदेश हुआ, इससे बड़ा कोई हित का उपदेश तो है ही नहीं।
हम्म।
स्वरूप का बोध करना इससे बड़ा और कोई है?
नहीं।
हित उपदेश नहीं है ना? <clears throat> ठीक है ना राम? इसलिए संसनादपि शास्त्रत्व, संसन करने मात्र से, हित का कथन करने मात्र से क्या हो गया? शास्त्र हो गया। बात समझ में इधर देखो, दे हम्म?
शासनात् लिखा है। शासनात् लिखा है उसमें।
कहाँ शासन संसनाद है। बाईस नंबर श्लोक देखो, शास्त्रत्व संसनादपि।
अच्छा जी जी।
ठीक है, देखो जैसे वास्तविक सर्प है, क्या है?
वास्तविक सर्प है।
सर्प है।
जी।
हम्म, सर्प को हटाना है, डंडा लाओ, देखो शासन कर दिया कि नहीं?
जी।
डंडा लाने का विधान कर दिया आपने ना।
हम्म।
डंडा लाओ, जाओ उधर पास में, डरो मत, धीरे धीरे सांप को हटाओ। हम्म तो आपका वाक्य क्या हो गया?
जी।
शास्त्र हो गया। हो गया शास्त्र, विधान कर दिया ना।
जी।
किसका विधान कर दिया?
डंडा लाओ।
डंडा लाने का, ये सब करने का विधान कर देंगे, नहीं कर दिया?
जी।
हो गया। तो आपका वाक्य क्या हो गया?
शास्त्र।
शास्त्र हो गया। क्यों?
जी।
क्यों?
विधान शासन।
शासनात्, शासनादिति शास्त्रम हो गया। हो गया नहीं?
जी जी जी।
अच्छा, लेकिन वास्तविक सर्प नहीं है। क्या
वास्तविक सर्प नहीं है।
वास्तविक सर्प नहीं है?
नहीं है।
हैं? तो क्या बोल दिया?
जी।
अरे रस्सी है। क्या है?
रस्सी है।
रस्सी है। तो किसी का विधान किया?
नहीं क्या?
डंडा लाओ, ये लाओ, अमुक लाओ, डंडा कुछ बोला?
नहीं बोला।
क्या कर दिया?
कुछ नहीं।
क्या कह क्या कह दिया उसने? ये तो रस्सी है, बस।
राशि है।
ये जो वाक्य क्या हुआ, ये भी <clears throat> शास्त्र हो गया। क्यों? हित का शासन किया ना, हित का उपदेश कर दिया, हित का उपदेश, इसलिए संसनात् हो गया।
हम्म का शासन। जी।
आपका वाक्य संसन हुआ ना, बात समझ तो हाँ, तो हित का उपदेश क्या हुआ?
जी। जी।
सत्य का ज्ञान कराया।
हम्म।
सत्य कौन है? रस्सी।
राशि है।
तो कि, किसी का विधान किया?
जी। विधान तो इसको नहीं किया।
किसी का नहीं किया। तो भय की निवृत्ति हुई कि नहीं हुई?
होगी। भ्रांति था।
वही ना कह रहा हूँ, इसलिए दोनों वाक्य शास्त्र है।
हम्म।
जो डंडा लाओ अमुक करो, जो कर्म मतलब अनुष्ठान का जो विधान करे वो शास्त्र है, और हित का उपदेश कर दे वो भी शास्त्र हो गया। हो गया कि नहीं हो गया? बात समझ?
जी।
इसलिए संपूर्ण वेद शास्त्र है। ये कर्मकांड क्या है? शासनादिति शास्त्रम। और ज्ञान कांड जो उपनिषद है वो संसनादिति शास्त्रम।
शास्त्र।
सत्य का ज्ञान करा देता है, बस कुछ करना धरना कुछ नहीं है, बस ये उपनिषद में ही होता है। करना धरना कुछ नहीं है, केवल सत्य का उपदेश कर दिया, बस हित का उपदेश कर दिया, आपके स्वरूप का बोध करा दिया। समझ में कि नहीं?
जी।
ऐसे कहते हैं। हाँ, जैसे संसार को आप सत्य समझ रहे हो, हैं, अब करना धरना कुछ नहीं है तो सब जो है क्या हो, सब पंगु हो जाएँगे।
जी।
क्या संसार में सत्य तो बुद्धि है।
जी।
अब बोले नहीं कुछ करना धरना नहीं है तो सब पंगु नहीं हो जाएँगे, सब प्रमादी हो जाएँगे।
हो जाएगा।
तो क्या करना पड़ेगा? नहीं करो तुम, सो नहीं सकते, <laughs> सत्य का बोध नहीं करा सकते आप। समझ में कि नहीं?
जी।
हाँ, शरीर में अध्यास है, संसार को सत्य मान रहे हो, ये नहीं बोलना कि तुम असंग हो,
हम्म।
तुम पाप पुण्य से रहित हो, फिर कुछ नहीं करेगा वो फिर।
हम्म।
हम्म, अब, नहीं तो स्वतंत्र हो जाएगा, जो इच्छा वो करेगा वो।
हम्म।
हम्म, इसलिए क्या करना पड़ेगा? हाँ नहीं तुमको कर्म करना चाहिए, सर्व काम हो जजे तो फल में भी इच्छा है, हाँ फिर जो है काम्य कर्म का विधान नहीं करे तो फिर किसी का गला भी काटेगा वो।
हम्म।
इसलिए उपदेश करना पड़ेगा कि नहीं, नहीं तुम जाग आदि कर्म करो। क्या संसार का सुख चाहते हो तो शास्त्रीय कर्म करके सुख चाहो।
हम्म।
हम्म, जिजी विषय छतगुम समाहा बोलना पड़ेगा नहीं बोलना पड़ेगा?
जी।
जीने की इच्छा करते हो तो कोई बात नहीं, कर्म करके करो। बात समझ में? तो उनके लिए कौन सा हो गया?
जी।
वो साधन का विधान कर दिया वहाँ पर। क्या कर दिया?
साधन का विधान।
साधन का विधान। इसलिए कर्मकांड उन्हीं के लिए हुआ।
लेकिन जिसका आ, संसार से वैराग्य है संसार में सुख नहीं चाहता है हुँ? उसके लिए कौन सा साधन का विधान करोगे?
कुछ नहीं।
कोई साधन का विधान नहीं करना है वो तो कर चुका जो करना है। उसके लिए क्या किसका उपदेश करोगे? सत्य का ज्ञान करा दो बस। क्या करा दो?
सत्य का ज्ञान।
सत्य का ज्ञान करा दो। हाँ? तुम तो असंग हो तुम तो अकर्ता अभोक्ता हो तुम तो ब्रह्म हो। ये बोध कराना पड़ेगा। वो कौन सा हो गया? संसना इति शास्त्रम। तुम अकर्ता अभोक्ता हो। है कि नहीं? देखो कल भी मैंने वो वहाँ पर बोल रहा था वो मुंडक में हाँ। <clears throat> मुंडक में। जब तक कर्तृपना है तब तक आपके लिए कर्तव्य है।
जी।
हम्म?
हम्म,
ये अपरा विद्या क्या सिखाती है? तुम करता हो। अपरा विद्या क्या सिखाएगी?
तुम करता हो।
तुम्हारा ये कर्तव्य है। हम्म? तुम मनुष्य हो, तुम अपने को क्या मानते हो? कर्ता भोक्ता मानते हो, इसलिए तुम्हारे लिए ये कर्तव्य है।
जी।
तुम अपने को ब्राह्मण मानते हो, इसलिए तुम्हारे लिए ब्राह्मण के लिए ये कर्तव्य है। कर्तृपना हो तो कर्तृपना हो तो कर्तव्य होगा।
जी।
और पराविद्या क्या सिखाएगी?
कर, करता नहीं है।
हाँ ये ना सिखाएगी।
जी।
हाँ बात समझ इसलिए वो तुम करता नहीं है तो तुम्हारे लिए क्या कर्तव्य है?
कुछ नहीं।
इतना जान लिया वैसे मैं अकर्ता हूँ। जो जान लिया कि मैं अकर्ता हूँ, मैं असंग हूँ, तो उनके लिए कौन सा कर्तव्य है?
कुछ नहीं है। हम्म,
एक तो कर्तव्य का बोध कराता है, कर्तव्य का, हाँ कर्तव्य का वो विधान करेगा। वो क्या करेगा?
विधान
कर्तव्य का विधान करेगा। कौन? कर्मकांड।
कर्मकांड।
अपरा विद्या है ना ये।
जी।
अपरा विद्या कुछ नहीं है, अकर्तृ अभोक्तृ स्वरूप का केवल बोध करा देगा, ये पराविद्या बोध करा देगी।
जी।
धन्य है कि नहीं?
जी।
ये अपरा विद्या से साधन का विधान होगा, पराविद्या से
भ्रांति निवृत्त होगा।
साधन का विधान नहीं होता है, केवल स्वरूप का बोध कराएगा।
हम्म,
समझ में कि नहीं है? ठीक है, इसलिए यहाँ पर कह रहे हैं देखो अकर्तृतंत्रे विधि न अस्ति शास्त्रत्वम संसनादपि। हित का संसन करने मात्र से, उपदेश करने मात्र से उपदेश क्या हो जाएगा? शास्त्र हो जाएगा। समझ में आया?
जी।
शास्त्रतम। अच्छा, अब कहते हैं कि शंका थी ना, श्रवण के बाद मनन निध्यासन का बोध करा दिया है, इसलिए इसलिए उपनिषद का तात्पर्य किसमें होना चाहिए?
जी।
उपासना में आना चाहिए।
हम्म,
देखो जब तक ब्रह्म का साक्षात्कार नहीं है, श्रवण के बाद भी यदि साक्षात्कार नहीं हो रहा है तो क्या करना चाहिए?
उपासना।
हम्म? नहीं, मनन निध्यासन करना चाहिए।
हम्म।
समझ में आया? इसलिए मनन निध्यासन का जो विधान कर दिया वो साक्षात्कार से पहले है कि बाद में?
पहले।
पहले है। साक्षात्कार हो गया तो मन निध्यासन का क्या प्रयोजन है? <laughs> है कि नहीं? इसलिए विपरीत भावना है, प्रमेय में संशय है तो मनन निध्यासन करना पड़ेगा। एक है देखो, मननादि ही पूरा बोधात, ठीक है ना?
जी।
हाँ, ब्रह्मणि अवसितास्ततः बोधात पूरा, बोध का अर्थ साक्षात्कार है।
जी।
मैं तो ब्रह्म ही हूँ, ऐसा साक्षात्कार होने से पहले मनन आदि ही, आदि से क्या लेंगे? निध्यासन।
श्रवण निध्यासन।
हाँ, नहीं श्रवण नहीं, मनन निध्यासन।
जी।
श्रवण के बाद भी वेदांत का श्रवण किया नहीं, तत्वमसि इत्यादि का श्रवण किया, फिर भी उनको साक्षात्कार नहीं हो पा रहा है, संशय है ना भाई, ब्रह्म कैसे, मैं ब्रह्म कैसे हो सकता हूँ, संशय है ये।
जी। हम्म।
प्रमेय जो ब्रह्म है ना, वो अद्वितीय है कि सद्वितीय, संशय है। हाँ, शरीर में अहम बुद्धि है कितने युग से?
अनादिकाल से।
अनादि युग से है कि मैं तो यही हूँ शरीर को, तो शरीर में जो विपरीत भावना है उसकी निवृत्ति नहीं हो पा रही है, इसलिए मन निध्यासन करना पड़ेगा ना।
जी।
इसलिए बोधात पुरा मननादि ही, इसलिए क्या हुआ ततः ब्रह्मणि अवसिता, इसलिए निश्चय हो गया ना कि उपनिषद का तात्पर्य ब्रह्म में है, किसमें नहीं है, कर्म उपासना में नहीं है।
नहीं है।
<clears throat> ठीक है, टीका देख लो। एक देशी मन्यते, एक देशी मानता है, ब्रह्म परत्वेपि वेदांता न ब्रह्मणि एव पर्यवसन्ति। एक देशी है ना वेदांत के एक देशी, आजकल एक देशी का ज़्यादा चल रहा है ना।
जी। जी।
हाँ, तो जो मन के अनुसार है उसी को मानना है, और जो मन के अनुसार नहीं है उसको नहीं मानना है शास्त्र में। <laughs> ऐसे चलता है ना आजकल, क्यों भाई नहीं चलता ऐसा?
जी। चलते हैं।
जो, जो अपने लिए अनुकूल है वही उसी शास्त्र को मानना है, और जो अपने लिए अनुकूल नहीं है उसी शास्त्र को छोड़ो, ऐसे चलता है ना।
जी।
एक देशी है ये। ब्रह्म परत्व वेदांत, वेदांत का तात्पर्य ठीक है ब्रह्म में है, हैं, फिर भी न ब्रह्मणि एव पर्यवसन्ति, फिर भी ब्रह्म में तो उपनिषद का पर्यवसान नहीं होगा वेदांत का।
हम्म।
किम तरी फिर कैसा है? पहले देखो आत्मा बारे द्रष्टव्य श्रोतव्य का है ना,
जी।
स्वामी
बोलो।
ब्रह्म परत्व का क्या अर्थ कहा आपने?
ब्रह्म में तात्पर्य तो है,
सब ऐसा में।
हाँ तात्पर्य होने पर भी ब्रह्म में पर्यवसित नहीं होगा, उपनिषद का।
एकादशी का
उप उपासना में होगा। किसमें होगा? उपासना।
उपासना
है कि नहीं? हम्म। किम तरी, आप देखो क्या बोलते हैं। पारोक्षण ब्रह्म तत्व प्रतिपादन। ब्रह्म का परोक्ष ज्ञान पहले कर दिया।
हम्म।
ब्रह्म का परोक्ष रूप से प्रतिपादन कर दिया ना कि सत्यम ज्ञानम अनंतम ब्रह्म।
जी।
पश्चात अपरोक्ष प्रतिपत्ति विधीयते, बाद में अपरोक्ष ज्ञान का विधान किया ना। श्रोतव्य मंतव्य निध्यासतव्य कह करके तथा च इसलिए सती वेदांतानाम शासना शास्त्रत्व उपपद्यते, है ना।
जी।
इसलिए शासन करेगा ना, मतलब क्या, साधन का विधान करेगा। क्या करेगा?
साधन का विधान।
साधन का विधान कर दिया ना, इसलिए साधन का विधान करेगा तो शास्त्र कहा जाएगा। साधन का कुछ विधान न करे तो कैसे शास्त्र कहोगे? हम्म?
हम्म।
बात समझ? <clears throat> किम च, देखो इसी चीज को कहते हैं श्रोतव्य इति श्रवणम। श्रोतव्य शब्द से क्या किया?
श्रवण
श्रवण का विधान कर दिया, है कि नहीं? ये शब्द ज्ञानात्मकम, ये देखो ये शब्द ज्ञान वाला परोक्ष ज्ञान हुआ विधान करके।
जी।
अथ मंतव्य निध्यासितव्य, इसलिए मंतव्य निध्यासन निध्यासन करे कह करके क्या हुआ? ये अनुभव ज्ञानात्मकम, ये अनुभव रूप से जो ज्ञान है, समझ में ना?
जी।
इसलिए ज्ञान का यहाँ पर विधान किया, जानो पहले ब्रह्म को परोक्ष रूप से जानो, फिर बाद में
अपरक रूप से जानना है।
अपरोक्ष रूप से जानो। तो किसका विधान किया? ज्ञान का विधान कर दिया ना। मंतव्य निध्यासितव्य शब्द के द्वारा अपरोक्ष ज्ञान का विधान किया, और श्रोतव्य कह करके किसका विधान किया?
जी।
परोक्ष ज्ञान का विधान किया।
जी।
हम्म, समझ में ना? इसलिए ज्ञान में विधि, ये तात्पर्य हुआ। किसमें विधि?
ज्ञान में भी।
एक देशी, एक देशी मतलब क्या? ज्ञान से मोक्ष तो मान रहा है, लेकिन ज्ञान में विधि मान रहा है, वो
जी। मैंने बोलते विधान किया गया।
विधान किया गया, जानो, ये तात्पर्य है। क्या
विधान मतलब उपासना में अस्पताल
उपासना में नहीं है, ज्ञान में बोल रहा हूँ, एक देशी है ना ये।
जी।
हम्म। <clears throat> ज्ञान में मान रहा है। मननादिकम स्पष्ट विधीयते तस्मात् प्रतिपत्तिर्विधातारो वेदांता इति। इसलिए क्या हुआ वेदांत किसका विधान किया? प्रतिपत्ति मतलब यहाँ पर ज्ञान, ज्ञान का ही विधान हुआ।
जी।
किसका विधान हुआ?
ज्ञान का।
इति प्राप्ते, ये पूर्व पक्ष है।
हम्म।
सिद्धांत क्या कर, ज्ञान का विधान नहीं हो रहा, ज्ञान के साधन का विधान, वैसे इतना अंतर है। पूर्व पक्षी भी ज्ञान से मुक्ति मान रहा है, उपासना का तात्पर्य तो अलग है।
जी।
ये ज्ञान से मुक्ति मान रहा है, एक देशी है ना ये, किससे मुक्ति मान रहा है?
जी। ज्ञान से।
ज्ञान से मुक्ति होगी, लेकिन ज्ञान का विधान किया जा रहा है।
हम्म।
श्रोतव्य कह करके जानो तुम ब्रह्म को परोक्ष रूप से, और मंतव्य निध्यासितव्य कह करके
अपरक
अपरोक्ष ज्ञान का विधान हो रहा है। बराबर है कि नहीं?
जी।
और सिद्धांत क्या बोल रहा है? नहीं, ज्ञान का विधान नहीं होता है, ज्ञान के साधन का विधान होता है। श्रोतव्य कह करके ये विचार का विधान हुआ।
जी।
किसका? मौन निधि आसन, ये भी विचार ही है, ठीक है? विचार का विधान किया गया, ज्ञान एक कैसे हुआ?
तो दोनों तरीके है।
विचार और ज्ञान एक ही कैसे हुआ? विचार करने पर ज्ञान होगा तो ज्ञान और विचार कैसे हुआ? विचार करना है कि नहीं करना है तो आपके अधीन है कि नहीं है?
हम्म।
विचार करना है कि संसार में दौड़ना है तो आपके ऊपर है कि नहीं है? बोलो।
जी।
लेकिन ज्ञान आपके अधीन नहीं है। ज्ञान विचार करने तो ज्ञान हो ही जाता है। ये लिखा ना, विचारा जायते बोधो अनिच्छायम न निवर्तयेत, कि नहीं?
जी।
हम्म। ब्रूमः न प्रतिपत्तिर विधि संभवती। देखो ज्ञान में विधि नहीं संभव है। क्यों? कर्तुम अकर्तुम अन्यथा वा कर्तुम अशक्यत्वात्, इसलिए अपुरुष तंत्रत्वात्। देखो, हाँ, तो जो जिसको आप कर सकते हो,
करता हूँ।
अकर्तुम नहीं भी कर सकते हो, अथवा अन्य प्रकार से भी कर सकते हो, तो है ना। हाँ, वहाँ पर तो विधि हो जाएगी, लेकिन जो तुम उसमें स्वतंत्र नहीं हो, करना नहीं करना, अन्यथा अन्य प्रकार से करना, वहाँ वो आप वो आपके अधीन होगा।
नहीं होगा।
अपुरुष तंत्रत्वात्। बात समझ में कि नहीं?
जी।
जैसे मान लीजिए उपासना हो, कर्म हो, हम्म, वो कर सकते हैं, चाहे तो नहीं भी कर सकते हैं, अथवा अन्य प्रकार से भी कर सकते हैं।
हम्म।
महादेव का अभिषेक करना है, दूध से करना है कि गंगा जल से करना, आपके ऊपर है कि नहीं है?
हम्म। हम्म। जी।
और नहीं भी करते हो तो नहीं करते हो तो कोई बात नहीं, नहीं करते तो महादेव को भूखा भूखा नहीं होंगे महादेव?
नहीं दूसरा कोई करेगा।
<laughs> बोलो। <laughs>
दूसरा कोई
अरे भाई सारा संसार ही महादेव का है, <laughs> उसमें क्या है। हाँ, दोष आपको जरूर लगेगा,
जी।
दोष तो आपको लगेगा ना। अब महादेव का अब रखे हो, क्यों भाई?
जी।
आप यदि भोग नहीं लगाओ दोष नहीं लगेगा? हम्म? महादेव को कुछ नहीं लगेगा, दोष तो आपको लगेगा, ठीक है।
जी।
<laughs>
मैं तो डब्बे में भर करके लेके जाता।
हाँ, कहीं भी ले जाओ तो लेना तो जरूरी है ना।
समस्या है।
महादेव, हाँ,
समस्या है।
समस्या नहीं, करना ही पड़ता है। <laughs> शास्त्रत्वं तो न अनुष्ठेय शासनादेव नियतम। ये देखो, ये शास्त्र अनुष्ठेय का शासन करने से शास्त्र होगा, ऐसा कोई नियम नहीं है।
हम्म।
क्या? अनुष्ठेय जो साधन, कर्म है, उपासना है, अष्टांग योग है है कि ये अनुष्ठेय हो गया ना?
जी।
है? जो अनुष्ठान करने योग्य है, उसको बोलते हैं अनुष्ठेय। बात में अनुष्ठेय जो साधन है, उसका उपदेश करने मात्र से मतलब विधान करने मात्र से, विधान करने से ही उसको शास्त्र कहेंगे।
जी।
है कि नहीं? ऐसा कोई नियत, ऐसा कोई नियम नहीं है। नियत का तो नियम। बात समय हम्म।
जी।
सिद्ध वस्तु संसनापि तद उपपत्ति है सिद्ध वस्तु का यदि कथन कर दे, क्या?
सिद्ध वस्तु का कथन
सिद्ध वस्तु कथन कर दे, तब भी तो शास्त्र कहा जाएगा। कहा जाएगा नहीं कहा जाएगा?
कहा जाएगा।
कैसे? ये रस्सी है तो किसका विधान किया है? कौन सा साधन का विधान किया है?
कुछ नहीं।
बोलो। ये रस्सी है, इतना बोल दिया। मंद अंधकार में रस्सी पड़ी है तो कितना कह दिया, ये तो रस्सी है तो क्या करोगे?
कुछ नहीं करेगा।
हम प्रणाम करोगे कि योगासन कुछ करोगे?
कुछ नहीं करेगा।
कुछ नहीं करना है, बोलो।
जी।
इसी प्रकार से चित्त शुद्ध यदि हुआ हो, शास्त्र में यदि श्रद्धा हुआ हो, नहीं तो क्या बोलना, तुम तो अकर्ता हो, तुम तो अभोक्ता हो, क्यों? तुम तो चिदानंद रूप हो, समझ में कि नहीं है? क्यों?
जी।
तो उनको ज्ञान हो गया, हाँ मैं तो अकर्ता हूँ। सबको नहीं सुनाना है, सुनाओगे तो गड़बड़ काम है।
हम्म।
हम्म इसलिए सबको सुनाते नहीं, चिदानंद रूप शिव हम शिवम, सबको सुनाओगे तो उल्टा पुल्टा हो जाएगा। क्यों?
जी।
बाबा मैं तो शिव तो काहे को दूसरे को नमस्कार करना है, नहीं करना नमस्कार। शिव जी को सब नमस्कार करते हैं, मैं जब शिव जी हो गया तो मैं क्यों नमस्कार करूं?
हम्म।
भ्रांति नहीं हो जाएगी लोगों को?
भ्रांति हो
इसलिए तुम शिव हो ऐसे, हाँ तुम जीव नहीं हो, तुम शिव हो। <laughs> क्या है, तुम तो जीव नहीं हो, तुम शिव हो, ऐसा उपदेश करना है सबको?
नहीं बोलना
सबको उपदेश करना है क्या? बोलो।
नहीं करना है।
बोल रहा है बात तो सही है, लेकिन अभी बोल रहा है ये ठीक नहीं है।
जी।
इसलिए कब बोलना है, किसको बोलना है, <laughs> ये सब निर्धारण करना पड़ता है ना आचार्य को।
जी।
हम्म सही में तो सबको बोलना चाहिए कि तुम शिव हो,
जी। नहीं बोलना चाहिए।
बोलिए।
नहीं बोलना चाहिए।
हाँ हाँ, ऐसा है जैसे सबको पुस्तक बांटनी है,
हम्म।
पुस्तक सबको बांटनी है।
पुस्तक कौन से?
नहीं।
वेदांत वेदांत।
वेदांत तो नहीं, जो वेदांत का अधिकार है उसको देना।
हाँ वही तो कह रहा हूँ ना, कोई के बांटते हैं ना बहुत जगह पर। भंडारे में बांट देते हैं, कहाँ कहाँ बांट देते हैं, वो वहाँ पर हर, क्या बोलते हैं, हर की पौड़ी में बांट देंगे, रेलवे स्टेशन में बांट देंगे, तुम शिव हो, जीव नहीं हो, हैं?
कलयुग है।
नहीं, कलयुग के बना कहीं भी हो, सबको बांटना है क्या पूछ रहा हूँ?
नहीं बांटना।
तो वो रद्दी में भेज देगा।
हैं क्या?
वो रद्दी में भेज देगा।
और रद्दी में वो बेच करके शराब पी लेगा। <laughs> और क्या, वो वेदांत का ही बेच करके वो दुकान में ले जाएगा, दुकान में दे देगा वो, और शराब पी लेगा उसको।
जी।
हाँ कौन से वेदांत पुस्तक को जा करके वो दुकान में बेच देगा, वो बेच करके शराब पी लेगा वो, बस। तो हो गया शिवम शिवम। क्यों भाई, कल्याण होगा उससे?
जी
हाँ ये समझना पड़ता है, ठीक है। हाँ, इसलिए सिद्ध वस्तु का संसन करता है, लेकिन अधिकारी को करेगा ना, इसलिए तत्वपत्ते है, ठीक है। हम्म। शाब्द ज्ञान है जाते है ना, इसलिए इसलिए बहुत परीक्षा लेते हैं भैया महापुरुष लोग। कभी खड़ो भी फेंक देगा आपके ऊपर, क्या आप दर्शन करने के लिए गए हो तो खड़ो भी आपको आपको फेंक देगा वो, भागो यहाँ से बोल देगा।
जी।
हम्म तो फिर परीक्षा भी लेना पड़ता है ना। आप बोलेगा अरे महाराज इतना ये महापुरुष, इसको महापुरुष लोग कैसे बोलते हैं, इतना क्रोध करते हैं बताओ, हैं? तो खड़ो भी फेंक दे रहे हैं, जो हम फल भी लिए थे उनको दर्शन करने गए थे, फल भी हमारे ऊपर फेंक दिया, बताओ इतना क्रोध करते हैं, हैं? तो, <laughs> तो करना पड़ता है ना, क्यों किस लिए करते हैं वो, किस लिए करते हैं? अरे फेंकेगा तो क्या होगा, माथा फूटेगा कि ज़्यादा ज़्यादा क्या होगा? साधु के हाथ से तो माथा फूटेगा ना, फूटने दो क्या है उसमें, कितने बार फोड़ेंगे शरीर को, सिर को, दो तीन बार फोड़ेंगे, उसके बाद उसके बाद तो नहीं फोड़ेंगे ना। <clears throat> इतनी श्रद्धा होनी चाहिए कि नहीं होना चाहिए? श्रद्धा हो तब उसको उपदेश करो भगवान, नहीं तो उपदेश बिल्कुल नहीं करना है, करना ही नहीं है, तब तो जाकर के कल्याण होता है, ठीक है। <clears throat> इति वक्तुम न युक्तम। अच्छा आगे बढ़ा जाए, समझ में कि नहीं?
जी।
हाँ ये नहीं, नहीं ये छूट गया हमने। शाब्द ज्ञान जाते पश्चात अनुभवात्मकम मननादिकम विधीयते इति वक्तुम न युक्तम।
ठीक है, देखो शाब्द ज्ञान हो जाने पर क्या? हाँ शाब्द बोध हो जाने पर अनुभवात्मक जो मनन आदि का विधान किया गया, पहले वो परोक्ष ज्ञान हो गया और हाँ अनुभव रूपी जो मनन निध्यासन उसका विधान कर दिया।
ज्ञान हो जाना।
ऐसा नहीं कही थी वक्तुम न युक्तम, ऐसा नहीं कहना चाहिए, है ना। क्यों देखो, दशमस्तमसी इतिवत शब्दस्य एव अपरोक्ष अनुभवजनकत्वेन शाब्दबोधात् पुरा एव असंभवनादि असंभावनादि निवृत्तये व्यापार रूपस्य कर्तृतंत्रस्य मननादिर्विधान। ये जो मनन निध्यासन है ना, ये ज्ञान नहीं है, ये मनन निध्यासन तो वो साधन है ज्ञान का, अपरोक्ष ज्ञान का अथवा साक्षात्कारात्मक ज्ञान का अथवा दृढ़ अपरोक्ष ज्ञान का ये क्या है?
जी। हम्म। साधन है।
साधन, विचार, विचार। बात समझ में कि नहीं?
जी।
हाँ, ये कह रहे हैं आप। जैसे कह दिया कि दशमस्तमसी, क्या कह दिया?
दसम तमसी।
हाँ, तुम तो दसमा हो, ये अपरोक्ष ज्ञान होगा ना।
जी।
इति वह शब्दस्य, जो शब्द प्रमाण होता है ना, अपरोक्ष अनुभव जनकत्वेन, है ना, अपरोक्ष अनुभव का ये जनक होता है कौन?
हम्म।
तुम दसमा हो। ये जानते हो ना, प्रसिद्ध ये दसमा, दसमा।
जी जी।
जैसे क्या जा रहे थे गंगा जी के उस पार तैर करके जा रहे थे, दस आदमी जा रहे थे, और जो वहाँ पर जो संशय हो गया, तैर करके गया ना कि एक बह तो नहीं गया बस, और रो रहे हैं सब बच्चे लोग। कोई आकर बोल दिया कि तुम तो दसमा हो, अपने को छोड़ दे रहा है कि नहीं, नौ को तो गिन रहा है और अपने को छोड़ दे रहा है, इसलिए दसमा नहीं है।
हम्म। छोड़।
आकर बोल दिया तुम दसमा हो, ये ज्ञान होगा कि नहीं उनको? वो परोक्ष ज्ञान हो जाता है ये।
जी ज्ञान।
ठीक है। <clears throat> शाब्दबोधात पूरा, ये शाब्दबोध होगा कि नहीं?
जी होगा।
शब्द प्रमाण से जो बोध होगा उसको शाब्दबोध। उससे पहले उनको संशय हो रहा था ना, हाँ, दसवां व्यक्ति है, ये परोक्ष ज्ञान हुआ।
हो रहा था।
दसवां व्यक्ति है, ये परोक्ष ज्ञान हुआ। लेकिन तुम दसवां हो कहने से अपरोक्ष ज्ञान हो गया।
अपरोक्ष ज्ञान।
मैं दसवां हूँ, है कि नहीं? ऐसा ज्ञान होने से पहले, मैं ही दसवां हूँ ऐसा ज्ञान होने से पहले संशय था कि नहीं?
जी।
ये गुरु जी कह रहे दसवां है, लेकिन हमको तो दसवां का ज्ञान नहीं हो रहा है, कौन दसवां है? असंभव भी हो रहा है।
जी।
उसकी निवृत्ति गिनेगा क्या ना, एक दो करके गिनेगा वो।
जी
<laughs> फिर बाद में क्या मैं हाँ मैं दसवां हूँ। हो गया कि नहीं? ये देखो लिखते हैं। असंभवनादि निवृत्ते, असंभव आदि से क्या लेंगे? संशय, विपरीत भावना, उसके निवृत्ति के लिए व्यापार रूपस्य कर्तृत्व।
जी।
ये जो व्यापार वाला व्यापार करो हो गया क्रिया, कौन?
हम्म,
विचार। ये जो मननादि जो व्यापार है, क्रिया, वो तो आपके अधीन है ना वो। मनन आदि करना है कि नहीं करना है, ये तो आपके ऊपर है ना।
जी।
आजकल बहुत लोग कहाँ कर पा रहे हैं?
बहुत विघ्न है।
बस मनन निध्यासन नहीं कर पा रहे वो।
बहुत विघ्न है।
बहुत विघ्न है वो।
माहौल आजकल बहुत समस्या
है हाँ। इसलिए मनन आदि करना है कि नहीं करना है तो आपके ऊपर है ना। हाँ इसलिए टीका कर क्या लिखते हैं? मननादे कर्त।
स्वामी जी पुरा पुरा एव है ना पुरा एव।
हाँ जी हाँ पूरे ही मतलब पूरा एव हाँ। है ना? पूरे बोले है?
एव की इव। एव की इव।
पूरा एव।
एव एव करो अच्छा है।
हाँ हाँ।
मननादे विधान मननादि का विधान कर दिया। ठीक है ना? हम्म। हाँ ईब भी चल जाएगा, कोई बात नहीं। ईब भी चलेगा। ईब, एव लिखा है क्या?
वो वृद्धि की है वृद्धि।
हाँ तो पूरा एव हो जाएगा। एव। और यदि ए है तो पूरा इव हो जाएगा। हम्म हम्म। ए, और वृद्धि करने से अच्छा है। मननादिर विधानात्, मननादि का विधान कर दिया, तस्मात् इसीलिए तत्वमसि इत्यादयो वेदांता ब्रह्मणि अवसिता। ये क्या तात्पर्य हुआ? ये तत्वमसि जो महावाक्य है ना उपनिषद के, इसका तात्पर्य किसमें है?
ब्रह्म है।
ब्रह्म में है है ना? ब्रह्म में ही है। ब्रह्म का बोध कराने में ही तत्वमसि इत्यादि का तात्पर्य है। समझ में गया?
जी।
ठीक है?
गुरु जी यहाँ जो शास्त्र का दो परिभाषा किए ना एक संसनात् और एक, एक क्या है विधान।
हम्म हम्म।
तो ये संसन का अर्थ क्या भ्रम निवृत्ति से?
संसद मतलब उपदेश कथन,
अच्छा।
हित उपदेश,
ये तो वैसे भ्रम निवृत्त करना और क्या?
है ना? हम्म हाँ।
जी।
संसन का शासन भी होता है ना अर्थ स्वामी जी?
शासन तो अलग होता है।
शासन और संसन में अंतर हो गया ना। शासन का मतलब होता है साधन का विधान करना।
जी।
क्या है?
साधन का विधान
साधन का विधान करना, ये हो गया शासनात्। बात समझ में और संसनात् करने संसन मतलब क्या?
जी।
हितोपदेश।
जी।
क्या है?
हितोपदेश।
हितोपदेश। हम्म जो सत्य हो गया हित है ना, क्या सत्य हो गया हित, उसका उपदेश कर दिए।
हम्म।
अरे सत्य हमेशा हित है कि नहीं बोलो?
ये तो है।
हाँ, रस्सी रस्सी हित है कि नहीं? रस्सी का उपदेश कर दिया। ये रस्सी है, सर्प नहीं है। हाँ बोलो, नायम सर्प यम रज्जु हो, ये हो गया संसन। ये क्या हो गया?
हम्म। संसन।
संसन। और डंडा लाओ, ये लाओ, ये हो गया शासन। <laughs> बात समय कि नहीं है? सर्प को भगाने के लिए डंडा लाओ, ये करो ये करो, ये क्या हो गया? शासन हो गया ना। बोलो, कर्म करो, उपासना करो, ये क्या हो गया?
जी।
शासन।
हम्म।
बात समय कि नहीं? और तुम अकर्ता हो, अभोक्ता हो, ये हो गया? बोलो, संसन।
संसन।
हम्म बस संसन संसन और शासन।
संसन।
<laughs>
दोनों कैसे बनता है?
क्या?
बनता है कैसे?
किसमें?
संसन।
शासन शब्द तो शासु अनुशिष्ट हो।
संसन।
हम्म ये संसन होता है, वो सस धातु होता है, ससु। संसन बनेगा वो।
ससुक्षेपण।
हाँ उपदेश अर्थ में होगा।
जी।
ठीक है? हम्म चलो <clears throat> ऐसा हो जाएगा। आगे चले।
जी।
हम्म इच्छति अधिकरण देखो। इच्छति अधिकरण, इच्छतेर ना शब्दम,
इच्छते ना शब्दम।
ये पंचम अधिकरण है। ये कौन सा है?
जी। पंचम अधिकरण।
पंचम अधिकरण में है। इसमें भाई पाँच से लेकर ग्यारह सूत्र तक चलेगा, है ना?
जी।
पाँच से लेकर के ग्यारह सूत्र।
ग्यारह सूत्र।
ये सूत्र देखो, उच्चारण करा देता हूँ। इच्छतेर ना शब्दम
इच्छतेर्ना शब्दम।
गौणश्चे नात्म शब्दात,
गौण गौणचित् नात्म गौणस गौणस
गौणस गौणस गौणश्चेन्नात्म शब्दात, चेत न न बोलो, गौणश्चेन्नात्म शब्दात,
गौणश्चित् नात्म शब्दम। गौणश्चेन्नात्म शब्दम।
शब्दात नहीं आगे तो।
इसमें थोड़ा गड़बड़ है ना, शब्द
हम्म जैसे ऐसे बोलिए। तन्निष्ठस्य मोक्षोपदेशात्
तनिष्ठस्य मुख्योपदेशात्।
हेयत्वावचनाच्च
हेयत्वात् हेयत्वावचनाच्च।
हेयत्वावचनाच्च
हेयत्वावचनाच्च।
स्वाप्ययात् गति सामान्यात्
स्वापयात्। गतिसामान्यात्।
श्रुतत्वाच्च।
श्रुतत्वाच्च।
हम्म देखो कितना हुआ सूत्र?
ग्यारह।
हाँ पाँच से लेकर दो तीन चार पाँच छः सात, सात सूत्र है इसमें, नहीं पाँच से लेकर ग्यारह।
जी जी।
ये पंचम अध्याय इच्छति अधिकरण बोलते हैं भगवान ने। कौन सा अधिकरण?
इच्छति।
इच्छति अधिकरण, है ना? ये इच्छति अधिकरण क्यों है सुन लो। अभी तो आया ना तत्व समन्वयात।
जी।
उपनिषद का तात्पर्य ब्रह्म का ज्ञान कराने में है।
जी।
जी।
बाकी में नहीं है, ये बता दिया था।
नहीं है। जी।
हाँ और पहले क्या कहा था? जन्मादि सयत ये जगत का कारण कौन है?
हम्म। ब्रह्म ही है।
ब्रह्म है, ये लक्षण बतला दिया था।
जी।
ठीक है? हम्म। तो ये जो आपने कहा जगत का कारण ब्रह्म है, इसके ऊपर हमारी शंका बनेगी।
हम्म।
है कि नहीं?
जी।
कैसे बनेगी देखो, भाई जगत का कारण तो प्रधान भी तो हो सकता है ना।
हम्म।
ये छांदोग्य में आया, सदैव सौम्य इदमग्रे आसीत एकम वा द्वितीयम, ऐसा कहा है नहीं?
जी।
ऐसा आरंभ करके बोले तत् एकक्षत, उसने ईक्षण किया, बहुत श्यामा प्रजाय तत्तेजो असृजत, उसने तेज को उत्पन्न किया। बोलो, ये सदैव समय सृष्टि से पहले जो सत था वो तो प्रधान भी तो हो सकता है।
जी।
जो प्रधान जो प्रकृति कितने हैं,
एक ही है।
वह तो एक ही है, वो वो एक ही है ना, बस वही जगत का कारण हो जाए।
जी। हम्म।
हम्म वही जगत का कारण हो जाए। ये है सांख्य की ओर शंका बनेगी, सांख्य की ओर शंका बनेगी। सत शब्द का जो अर्थ है प्रधान जो प्रकृति, वही जगत का कारण है। समझ में कि नहीं है? ठीक है, यही कह रहे हैं। देखो <clears throat> तेईस नंबर श्लोक चलेगा।
जी।
हाँ, सूत्र तो बाद में करेंगे, पहले इसको। तदेक्षतेति वाक्येन
तदैक्षतेति वाक्येन
प्रधानं ब्रह्म वोच्यते
प्रधानं ब्रह्म उच्यते।
ज्ञानक्रियाशक्तिमत्वात्
ज्ञानक्रियाशक्तिमत्वात्
प्रधानं सर्वकारणं।
प्रधानं सर्वकारणं।
चौबीस नंबर, ईक्षणाचेतनं ब्रह्म।
जी।
बोलो, चौबीस नंबर श्लोक बोलिए। ईक्षणाचेतनं ब्रह्म
ईक्षणाचेतनं ब्रह्म।
क्रिया ज्ञाने तु मायया
क्रिया ज्ञाने तु मायया।
आत्मशब्दात्मतादात्म्य आत्मशब्दात्मतादात्म्ये
आत्मशब्दात्मतादात्म्ये।
आत्मशब्दात्मतादात्म्ये
आत्मशब्दात्मतादात्म्ये।
तादात्म्ये प्रधानस्य विरोधिनी।
प्रधानस्य विरोधिनी।
देखो, ये दो श्लोक है, एक अधिकरण में दो दो श्लोक होते हैं।
जी।
हाँ, ये छांदोग्य श्रुति है, सदैव सम्य, यही विचार है, विचार का विषय है ये।
जी।
संदेह हो रहा है, संदेह कैसे हो रहा है देखो, तत् एकक्षत, उसने कहा ना छांदोग्य में, तत् एकक्षत बहुत श्याम प्रजा, उसने ईक्षण कर दिया कि मैं अनेक हो जाऊं, फिर ईक्षण करके उत्पन्न कर दिया तेज को, जल को, पृथ्वी को, आकाश वायु भी हो गया, उपलक्षण है।
जी। हम्म।
जी।
हैं? छांदोग्य में त्रिवित करण है और तैत्तिरीय में पंचीकरण है।
जी। पंचविध जी।
नहीं? इसलिए छांदोग्य में जो तीन भूत कहा उपलक्षण कर दो। आकाश वायु के बिना तो तेज उत्पन्न होगा नहीं। इसलिए आकाश वायु को उत्पन्न करने के बाद तेज को किया, जल को किया, पृथ्वी को किया। समझ में कि नहीं आया? तो ये है, ये तत् एक एको हम बहुश्याम कहा, बहुश्याम प्रजा जो कहा है कि नहीं? ये ये जो वाक्य इसमें संदेह हो रहा है। तत् एकचत इति वाक्येन प्रधानम उच्यते ब्रह्म वा उच्यते। यहाँ पर प्रधान जो त्रिगुणात्मिका प्रकृति, उसी को जगत का कारण रूप से कहा गया है कि ब्रह्म को कहा गया है।
जी।
समझ में कि नहीं?
जी।
ठीक है।
जी।
हम्म। ये संदेह हो गया। पूर्व पक्षी क्या कहेगा देखो, ज्ञान क्रिया शक्तिमत्ता प्रधानम सर्व कारणम। देखो सबका कारण हो जाएगा ना प्रधान। ये जगत को कौन बना सकता है? जिसके अंदर कोई ज्ञान शक्ति हो, इच्छा शक्ति हो, क्रिया शक्ति हो, तब तो बनाएगा।
जी।
और तुम्हारे ब्रह्म क्या करेगा बताओ? तुम्हारा ब्रह्म तो निर्गुण कहते हो। हम्म, तुम्हारा ब्रह्म कैसा है? निर्गुण, असंग है, असंगो एवं पुरुष, उसका संबंध कुछ है ही नहीं किसी के साथ, वो अकेला है तो क्या करेगा वो?
निर्गुण है।
कुछ कर नहीं सकता वो। हम्म, अकेला हो तो कुछ करके दिखाओ, आप क्या करोगे बताओ?
जब ध्यान करे।
हाँ, तो जब ध्यान भी किससे करोगे? जब ध्यान भी कैसे करोगे बताओ?
मन में करेगा।
तो मन तो आपसे अलग हो गया ना, मन के बिना कैसे करोगे? <laughs> कुछ भी नहीं हो तो क्या करेगा वो? तो आपका ब्रह्म तो एक द्वितीयम कहते हो, उसके अंदर तो कोई गुण धर्म कुछ है ही नहीं, बताओ कैसे करेगा वो?
जी।
वो ज्ञान शक्ति कहाँ से आ जाएगी? इच्छा शक्ति, क्रिया शक्ति कैसे होगी बताओ?
प्रयोजन भी है नहीं।
हाँ, प्रयोजन भी नहीं है।
और जगत मिथ्या जीव तो आचार्य मेरा नाम जय अंबिका है मृतिका एवं
अच्छा, जय हो। आइए, राम राम राम, बैठो बैठो बैठिए, थोड़ा पाँच मिनट बैठिए, वहीं बैठे
वो वो वो
बैठिए बैठिए, वहीं बैठिए, हाँ वहीं, ठीक।
नहीं भाई आचार्य जी के नीचे बैठ जाए तो।
नहीं नहीं, ऊपर बैठिए, आप आचार्य हो,
ना आचार्य फचार्य कुछ ना है।
अतिथि देवो भव भी हो।
नहीं नीचे बैठ करके
हाँ ठीक है ठीक है ठीक है। नहीं कोई बात नहीं, हो गया, बस समय भी हो रहा है।
जी।
<laughs> तो ये है, तो आपका ब्रह्म तो निर्गुण है, निरवयव है, असंग है, हैं, उसमें ज्ञान शक्ति, इच्छा शक्ति, क्रिया शक्ति कहाँ से आएगी बताओ?
जी। नहीं आ सकता।
ज्ञान शक्ति वगैरह ना हो तो जगत का कारण कैसे बनेगा? प्रधान हो सकता है। ये त्रिगुणात्मिका है ना, इसलिए सत्य गुण लेकर के जो है ज्ञान शक्ति हो जाएगी, है कि नहीं?
जी।
रजोगुण लेकर जो है इच्छा शक्ति, क्रिया, ये क्रिया शक्ति हो जाएगी।
हाँ।
है ना? इसलिए प्रधान जगत का कारण हो सकता है। ये कहा ना देखो, ज्ञान क्रिया शक्तिमत्वात् पंचमंत हेतु हो गया।
जी। जी।
इसलिए प्रधानम सर्व कारणम, प्रधान सबका कारण हो जाएगा, ये पूर्व पक्ष बनेगा।
कारण है। जी। हम्म।
सिद्धांत कहते हैं देखो, <clears throat> यद्यपि ब्रह्म निर्गुण निरवयव है, फिर भी इसमें कल्पित माया शक्ति है। कल्पित माया शक्ति को लेकर हो जाएगा, क्या विरोध है? हैं, सपनों में आप हो गया, आपसे कोई दूसरा है, हम है, फिर भी सारी सृष्टि हो जाती है कि ना सपनों में?
हम है। हो जाते
हाँ, है ना? तो एक से भी कारणता हो सकती है। स्वरूप में ब्रह्म में ना कोई कारणता है ना कार्यता है।
हम्म।
माया को लेकर कारणता है, माया को लेकर कार्यता जगत में, क्या विरोध है? ईक्षणा चेतनम ब्रह्म, देखो ईक्षण हो जाएगा, है ना?
जी।
इसलिए ब्रह्म चेतन तो है ही, स्वरूप से चेतन है ही वो, है कि नहीं?
हम्म।
लेकिन माया क्रिया ज्ञान है, ये देखो माया को लेकर के क्रिया शक्ति है, है कि नहीं? हाँ, ये लिखा वहाँ पर, हम्म, हाँ, अद्य सिद्धि में भी कहा है, अस्य द्वैतेन्द्र जालस्य यत् उपादानं कारणम अज्ञानम तत् उपासित्य ब्रह्म कारणमुच्यते। स्वरूप से ब्रह्म कारण नहीं है,
जी।
है कि नहीं? किसको लेकर कारण है?
उपाधि
माया को लेकर के कारण है, ठीक है।
जी।
हम्म, इसलिए आपने जान लिया कि जो है तत् अनन्यतम आरमण शब्दादिव्य कार्य कारण से भिन्न नहीं है। ऐसे यदि बोध हो गया हो तो ब्रह्म कारण होगा कि कार्य होगा?
दोनों नहीं है।
ना कारणता रहेगी ना कार्यता रहेगी, समझ में कि नहीं? <clears throat> इसलिए साधन अवस्था में कार्य कारण भाव बनता है, बात समझ में? ये कहते ना, इसलिए ज्ञानी के दृष्टि से माया तुच्छ है। किसके दृष्टि से?
ज्ञानी का दृष्टि से।
ज्ञानी की दृष्टि से अजातवादी है, सृष्टि हुई नहीं है, तो माया मानने की क्या आवश्यकता है? इसलिए माया तुच्छ है और साधन के दृष्टि से माया अनिर्वचनीय है।
जी।
ज्ञानी की दृष्टि से माया अनिर्वचनीय भी नहीं है, है ही नहीं तो क्या अनिर्वचनीय कहोगे?
हम्म। जी।
और अत्यंत मंद बुद्धि वालों के लिए हाँ ये जो माया है वो कैसी है? सत्य है, वास्तविक ही कहा। तीन हो गया, तुच्छा, अनिर्वचनीय, तीसरी क्या है?
जी।
वास्तविक। माया के विषय में तीन मत हो गया, क्या क्या है? तुच्छ, अनिर्वचनीय, वास्तविक।
अनिर्वचनीय वास्तविक।
मंद साधक के लिए जगत माया सत्य है, साधन की दृष्टि से माया अनिर्वचनीय है, और ज्ञानी की दृष्टि से माया है ही नहीं, वो तुच्छ है वो, ठीक है ना नारायण?
जी। जी।
इसलिए कहा, इसका विचार कल करते हैं। ओम शांति।
तुम्हारे कमरे में तो गर्मी लग रही है।
ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्ण पूर्णमेवावशिष्यते।
पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेव।
ओम शांति शांति।